नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल STOCK MARKET ANALYSIS पर स्वागत करता हूं। और जैसे कि मैं आप लोगों के लिए हर रोज़ कुछ ना कुछ स्टॉक्स देता ही देता हूं और काफ़ी सारे लेवल्स में देता हूं। खास करके मैं दो वीडियो बनाता हूं जहां पर आपको काफ़ी सारे शेयर्स आपको देखने को मिलता है। तो मैं इसीलिए आप, आप लोगों के लिए बनाता हूं क्योंकि मुझे पता नहीं है कि आप लोग किसमें ट्रेड करना पसंद करते हो, बट मैं जिसमें पसंद करता हूँ जहाँ पर मुझे अच्छा प्रॉफिट मिलता है, मेरे क्लाइंट्स को अच्छा प्रॉफिट मिलता है, मैं वो वाला स्टॉक्स ही चूज़ करता हूँ हर वक्त और कोशिश करता हूँ कि आप लोग को अच्छा लगे और आप लोग प्रॉफिट कमाओ। यही मेरी, अ, जो उम्मीद है, जो मैं चाहता हूँ ना, वही है। तो हम लोग ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे, डायरेक्टली चलते हैं लेवल्स के ऊपर। बट एक चीज़ मैं आपको पहले ही बताना चाहता हूँ, आप लोग प्लीज़ अगर ट्रेड करना चाहते हो, पैसा कमाना चाहते हो, तो आपको लेवल्स के ऊपर काम करना सीखना पड़ेगा पहले। ऐसा नहीं कि मार्केट नीचे जा रहा है चलो सेल करके जाएंगे, आपको पता नहीं है कहाँ पर रुकने वाला है मार्केट, कहाँ से वापस आने वाला है ऊपर, ये पॉइंट आपको पता नहीं है। तो उसी पॉइंट को ही सपोर्ट और रेजिस्टेंस कहते हैं। यानी कि मार्केट अगर डाउन साइड जा रहा है, सपोर्ट लेके ऊपर रिवर्स करेगा, बाउंस बैक करेगा। अगर अप मोमेंटम कर रहा है, रेजिस्टेंस के आसपास जा रहा है, कहाँ पर रेजिस्टेंस है जहाँ सर ये अगेन नीचे फॉल हो सकता है, ये जानकारी आपके पास होना चाहिए। तो इसीलिए मैं आप लोगों को हर रोज़ इंट्राडे के लिए हो गया जो भी है, मैं आपको कोशिश करके आप लोगों के लिए लेवल्स पहुंचाता हूं। आपको इतना करना है कि आपको लेवल्स को फॉलो करना है, लेवल्स लिखना है और उनके ऊपर ट्रेड करना है। ज़्यादा लेट नहीं करेंगे, डायरेक्टली चलते हैं IndusIndbank के ऊपर। अगर, अ, लेवल्स आपको पसंद आएंगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके ज़रूर रखिएगा, क्योंकि आगे चल के काफ़ी सारे लेवल्स मैं दूंगा, काफ़ी सारे वीडियो अपलोड करूंगा। लॉन्ग टर्म हो गया, शॉर्ट टर्म हो गया, इंट्राडे के लिए हो गया, या फिर कोई भी, अ, लर्निंग वीडियो हो गया, कोई भी वीडियो पोस्ट करता हूं तो आपको नोटिफिकेशन के थ्रू आपको मिल जाए। चलिए IndusIndbank के ऊपर पहले देखते हैं। सपोर्ट रहेगा, जो पॉइंट मैं आपको देने जा रहा हूं ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सपोर्ट भी है और रेजिस्टेंस भी है। ये जब पॉइंट मिलता है ना, काफ़ी मज़ा आता है काम करने के लिए, क्योंकि वो पॉइंट के नीचे अगर सस्टेन होते हुए देखने को मिले, सेल करके प्रॉफिट कमाओ, उसके ऊपर चले तो बाय करो। <laughs> ये वाला काफ़ी अच्छा, आ, मतलब, आ, प्रॉफिट कमाने का मौका है। देखिए सपोर्ट रहेगा आपका one zero, uh, one thousand nine rupees sixty five पैसा। ध्यान रखिए, अगर one double zero nine sixty five पैसे के नीचे अगर सस्टेन करता है, आप लोग सेल करके टारगेट दे सकते हो वन थाउजेंड का राउंड लेवल। दूसरा टारगेट रहेगा वन नाइन नाइन्टी थ्री, तीसरा रहेगा नाइन एटी सिक्स। आपकी जानकारी के लिए दोबारा बता देता हूँ, और यहाँ पे हो सकता है एक momentum one thousand nine rupees sixty five पैसा सपोर्ट का काम करेगा। अगर उसके नीचे सस्टेन होते हुए देखने को मिलेगा, वन थाउजेंड का एक राउंड लेवल आपको देखने को मिलेगा पहला टारगेट, दूसरा रहेगा नाइन नाइन्टी थ्री, तीसरा रहेगा नाइन एटी सिक्स। <coughs> सॉरी, रेजिस्टेंस की बात अगर कहूँ, सेम आपका nine one double zero nine rupees sixty five पैसा का रेजिस्टेंस रहेगा। अगर उसके ऊपर सस्टेन करेगा आप लोग बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा one zero two seven fifty five पैसा, दूसरा टारगेट रहेगा one zero three eight seventy पैसा। आपकी जानकारी के लिए दोबारा बता देता हूँ, अगर IndusInd bank one double zero nine sixty five पैसे के ऊपर सस्टेन करता है आप लोग बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा one zero two seven fifty five पैसा, दूसरा टारगेट रहेगा one zero thirty eight seventy पैसा। और जिस दिन one zero thirty eight seventy के ऊपर क्रॉस करेगा one one thousand fifty, one thousand sixty, one thousand eighty four, यहाँ तक भी आपको काफ़ी सारे टारगेट देखने को मिलेंगे। तो गाइस किसी को भी अगर फ्री टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करना है, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दिया हूँ, जाके चेक करके ज्वाइन कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा Shriram transport. Shriram transport finance corporation limited के ऊपर हमने डिस्कस किया हुआ था और हमने कहाँ तक प्लान किया था टारगेट, अगर याद दिला देना चाहूँगा आप लोगों को, थर्टीन एटी का टारगेट हमने एक प्लान किया हुआ था, but almost thirteen seventy two forty five के आसपास वो चला गया। तो मुझे मेरे ख्याल से यहाँ तक आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट जो भी सपोर्ट के ऊपर बाई किए होंगे, जिनको I think thirteen fifty nine के ऊपर ओपन होने के बाद वो चला गया था, जैसे कि हमने प्लान किया था थर्टीन सिक्सटी फाइव के ऊपर बाई करके थर्टीन एटी का टारगेट हमने प्लान किया था। ठीक है, जो भी है लेवल्स के हिसाब से ही उसने ट्रेड हुआ है। और ये प्रीवियस डे का जो मतलब एक दो दिन का ऊपर जो हाई लगाया हुआ था थर्टीन सेवेंटी टू एटी पैसा, उसको ही रेस्पेक्ट करके इसने हाई लगा दिया। तो कल के लिए देखेंगे, सॉरी मंडे के लिए देखेंगे, मंडे कौन से लेवल पर आप इसको ट्रेड कर सकते हो। सपोर्ट पे पहले चलते हैं, सपोर्ट आपका रहेगा थर्टीन फिफ्टी नाइन थर्टी पैसा। याद रखिए अगर थर्टीन फिफ्टी नाइन थर्टी पैसा के नीचे सस्टेन करता है आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा थर्टीन फोर्टी सिक्स, दूसरा रहेगा थर्टीन थर्टी। आपकी जानकारी के लिए दोबारा बता देता हूं, अगर श्रीराम ट्रांसपोर्ट थर्टीन फिफ्टी नाइन थर्टी पैसा के नीचे सस्टेन करता है आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा थर्टीन फोर्टी सिक्स, दूसरा टारगेट रहेगा थर्टीन थर्टी। रेजिस्टेंस की बात अगर कहूँ, रेजिस्टेंस रहेगा थर्टीन सेवेंटी टू सिक्सटी पैसा आपका रेजिस्टेंस रहेगा। जैसे ही रेजिस्टेंस के ऊपर सस्टेन करता है बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा थर्टीन एटी फोर थर्टी पैसा, दूसरा टारगेट रहेगा थर्टीन नाइन्टी सिक्स। आपकी जानकारी के लिए दोबारा बता देता हूँ, अगर Shriram transport thirteen seventy two sixty पैसे के नीचे ऊपर सस्टेन करता है बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा थर्टीन एटी फोर थर्टी पैसा, दूसरा रहेगा 1396, यहाँ तक आपको, आपको दो टारगेट देखने को मिलेंगे। और अगर थर्टीन, थर्टीन हंड्रेड, फोर्टीन हंड्रेड का भी लेवल है, राउंड लेवल, मुझे वो लेवल अच्छा लगता है। और देखिए 96 से और 1400 के आसपास ये एक टारगेट हो सकता है। और उसकी अगर 1400 के ऊपर सस्टेन करता है ना, डायरेक्टली ये 1423, 24 के आसपास भी जाने की कोशिश करेगा। अगर लेवल्स पसंद आ गया होगा तो लाइक कर, वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। और फ्री टेलीग्राम चैनल पर जिनको भी ज्वाइन करना है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दिया हूँ, जाके चेक करके ज्वाइन कर लीजिए। नेक्स्ट आपका रहेगा State Bank of India, SBI के ऊपर हम लोग देखेंगे। और SBI को एग्जैक्टली हमने कल क्या डिसाइड किया था, फोर ट्वेंटी फोर्टी पैसा के नीचे सेल, फोर ट्वेंटी फोर्टी पैसा के ऊपर बाय। अगर मैं गलत नहीं हूँ, फोर ट्वेंटी फोर्टी फाइव पैसा में ओपन किया, थोड़ा सा एक हल्का सा एक लो लगा के मार्केट ने ऊपर के ले गया। अगर मैं एक बार इसको पंद्रह मिनट के चार्ट पे लेके चलो, जैसे यहाँ जिसने, जैसे इसने ओपन किया आज, देखिए ओपन करके ये सस्टेन नहीं किया है फोर ट्वेंटी के नीचे, इसने क्लोजिंग दिया है फोर ट्वेंटी रुपीज़ फोर्टी पैसा, यानी कि हमारे पास अभी भी बाइंग करने का मौका था। और जिन, जिन्होंने भी बाई किया होगा काफ़ी अच्छा प्रॉफिट कमाया होगा, क्योंकि मैंने लेवल्स दिए थे आपको, कहाँ तक दिए थे, फोर ट्वेंटी थ्री सेवेंटी और फोर ट्वेंटी सिक्स थर्टी, ये गया four twenty five twenty thirty पैसे के आसपास। तो ये लेवल्स होते हैं, अगर आप इनको फॉलो करते हो तो प्रॉफिट डेफिनेटली कमाओगे। तो मंडे के लिए क्या लेवल है, फोर ट्वेंटी टू ट्वेंटी पैसा का सपोर्ट रहेगा। ध्यान रखिए, अगर State Bank of India four twenty two rupees twenty पैसा के नीचे सस्टेन करता है, आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 419, दूसरा टारगेट रहेगा 417, तीसरा रहेगा 415। यहाँ तक आपको टारगेट रहेंगे और काफ़ी छोटा-छोटा ही टारगेट है, बट सपोर्ट का टारगेट है, आप लोग ध्यान से देख के ट्रेड करेंगे। और रेजिस्टेंस की, और रेजिस्टेंस की बात अगर कहूँ, रेजिस्टेंस रहेगा 425.40 पैसा। जैसे ही 425.40 पैसे के ऊपर सस्टेन करता है बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 428.95 पैसा, दूसरा रहेगा 433.15 पैसा। आपकी जानकारी के लिए रेजिस्टेंस दोबारा बता देता हूं, अगर State Bank of India 425.40 पैसा के ऊपर सस्टेन करता है आप लोग बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 428.95 पैसा, दूसरा टारगेट रहेगा 433.15 पैसा। यहाँ तक आपका दो टारगेट देखने को मिलेगा। और सपोर्ट की बात अगर कहूँ, सपोर्ट में दोबारा रिपीट कर देता हूँ, 422.20 पैसा सपोर्ट रहेगा। जैसे ही सपोर्ट के नीचे सस्टेन करता है आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 419, दूसरा रहेगा 417, तीसरा रहेगा 415। यहाँ तक आपको टारगेट देखने को मिलेंगे। चलिए नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर जाते हैं और जाने से पहले ज़रूर कहूँगा, किसी को भी अगर फ्री टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, जाके चेक करके ज्वाइन कर लीजिए।
चलिए नेक्स्ट आपका रहेगा Tatasteel. Tatasteel के ऊपर जैसे कि हमने डिस्कस किया था कहाँ तक कहाँ तक टारगेट रहेगा। 1156 के नीचे जाता है 1143 और 1130, और देखिए आज एग्जैक्टली 1130 पर ही उसने डॉट लगा के लो लगा, यानी कि आज के डेट पर सेल हुआ। तो काफ़ी सारे लोगों ने अच्छा पैसा ज़रूर कमाया होगा क्योंकि एग्जैक्ट लेवल्स मैंने आपको दिए थे। अगर देखा जाए तो मैंने जो रेजिस्टेंस बताया था, रेजिस्टेंस से ये गिरना स्टार्ट हुआ और रेजिस्टेंस कहाँ पे था, 1166.60 पैसा। तो एग्जैक्टली उसने ओपन जहाँ से किया वहाँ से गिरना स्टार्ट हुआ। अगर एक बार इसको मैं 15 मिनट के चार्ट पे भी लेके चलूँ तो देखिए यहाँ पर जहाँ से ओपन हुआ वहाँ से गिरना स्टार्ट हुआ। आपके वक्त आपके पास टू टाइम थ्री टाइम आपके पास चांस था जहाँ से आप शॉर्ट कर सकते थे। एनीवे anyway, जो भी है आपने पैसा ज़रूर कमाया होगा, डेफिनेटली कमाया होगा। प्लीज़ अगर आप लोग कमाए हैं तो एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपने Tatasteel पर कितना प्रॉफिट कमाया बोल के। चलिए डायरेक्टली चलते हैं लेवल्स के ऊपर और सपोर्ट रहेगा मंडे के लिए 11:30। 11:30 के सपोर्ट आपको काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनेगा यहाँ पर अभी। अगर 11:30 के नीचे सस्टेन करेगा तब आप सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 1114, दूसरा टारगेट रहेगा 1098। दोबारा बता देता हूँ, 1113, सॉरी 1130 आपका सपोर्ट रहेगा, उसके नीचे सस्टेन करता है। 1114 आपका पहला टारगेट, दूसरा टारगेट रहेगा 1098। और रेजिस्टेंस की बात अगर कहूँ, रेजिस्टेंस रहेगा 1148.50 पैसा। जैसे ही eleven eleven forty eight fifty पैसा के ऊपर क्रॉस करेगा आप लोग बाय कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 1157, दूसरा रहेगा 1166.80 पैसा। बट मुझे नहीं लगता कि इसको सस्टेन करना चाहिए। अगर यहाँ पर गैप अप ओपन हो जाता है 1148 के आसपास, 50 के आसपास, और वहाँ से सस्टेन होता है नीचे, उसके नीचे, तो आप लोग शॉर्ट सेल का पोजीशन बना सकते हो वहाँ से। बट एक चीज़ ध्यान ध्यान रखिए, अगर 1148.50 पैसा के ऊपर सस्टेन करके जाता है ऊपर, बाय कर सकते हो 1157 और 1166.80 पैसा। यहाँ तक आपको काफ़ी बढ़िया टारगेट देखने को मिलेगा। गाइस अगर वीडियो आपको पसंद आया होगा प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर ज़रूर प्रेस करके ऑन करिएगा, क्योंकि आगे चल के जो भी वीडियो मैं पोस्ट करता हूँ तुरंत आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिल जाए। और उसके साथ साथ किसी को अगर फ्री टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करना है, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दिया हूँ, चेक करके ज्वाइन कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।